हेलो फ्रेंड्स मैं शिताप्दी और शिताप्दी दर के जिसमें मैं अपने सारी दोस्तों का स्वागत करती हूँ जो रेसिपी बनाने जा रही हूँ यह बहुत ही इजी और बहुत ही आसान तरीके से बन जाएगी इसकी जो ग्रेवी है वो देखिए मैं इसको जो है गैस के ऊपर भूल लूँगी जैसे पहले मैंने इसमें प्यास डाला फिर लैसून की जो कलिया है न वो इस तरह से मैं डालूँगी देख लीजे फ्रेंट्स इस तरह से आपने हो चाहे मैंने भी बहुत सारी मसालों से ग्रेवी से मशलिया बनाई है उबाल की भी बनाई है लेकिन यह जो है मैं आज फर्स टाइम आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ अगर रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक कमेंट्स जरूर कर दीजेगा फ्रेंट्स तो देखी मैंने एक मीडियम साइज का प्यास ले लिया है आर्दस लैसुन की कलिया एक इंच अद्रक और दो कटे हुए टमाटर ले लिया है और इनको लेने के बाद मैं अब गैस में इनको जो है भूल लोंगी देखी इस तरह से भूल लेना है यह स्मोकी फ्लेवर वाली फिश की करी बनेगी जो खाने में बहुत टेस्टी होती है फ्रेंट्स आप लोग एक बार इसको जरूर ट्राइ कीजेगा तो इसको इस तरह से रखने से देखिए यह अराम से जो है बन जाती है तब तक जो है मै करायार कर लेती हूँ तो यहाँ पर मैंने पोना फिश लिया है यह बेंगॉल में बहुत जादा पाई जाती है और इदम जिंदा पाई जाती है तो इसको मैने हल्दी और नमक के साथ अच्छे से मैरिनेट कर लिया है और मेरिनेट करने के बाद अब मैं इसको थोड़ी देर इसी तरह से रखने वाली हूँ यहां मैंने 6 पीसिस लिये थे लेकिन 4 पीसिस का मैं ग्रेडी बनाऊंगी और 2 पीसिस जो है मैं फ्राई करके आज लंच में बना रही हूँ तो देखी यहां पर 6 पीसिस हैं अब देखिए जो मैंने अभी भूना था वो तयार हो गया है तो अब इसको सीख से मैं निकाल लेती हूँ सबसे पहले जो इसमें ब्लैक ब्लैक पोशन है यह आप ना तो फेक कियेगा और ना ही पानी में इसको डालिएगा क्योंकि इसको हम पानी में डालने से इसका जो स्मोकी वाला फ्लेवर है ना वो नहीं रहेगा अब इसको थोड़ा ठंडा कर लूँगी ठंडा करने के बाद देखी मिक्सी के जार में डायरेट ही इनको मैं काट लूँगी आधा तो यह जब मैं इसको मैंने भूना है तो आधा वैसे भी यह मसाला जो है बुन चुका है तो सारे मसाले को इस तरह से देखिए निकाल के मैं रखूंगी और इसको थोड़ा सा पानी इसमें डाल कर मैं इसको एक स्मूज सा पेस्ट बना लूँगी अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने स्मूज सा पेस्ट बना लिया है थोड़ा ब्लैक कलर आया है इस ब्लैक कलर से जब ग्रेवी बनती है न तो बहुत ही टेस्टी लगती है दिखने में और खाने में तो इसका टेस्ट बिलकुल ही अलग है आप लोग जरू पाले उपाल को जो है बाउल में रख लेती हूँ अब मैंने कढ़ा चरहादी है और उसमें थेल ले लिया है ताकि मैं मशली को इसमे फ्राइ कर लूँ झैसे तेल घरम होता है तो मशलियों को इसमें रख लूगी की फ्राइ होने के लिए पॉरा मचली जो है खाने में बहुत ही टेस्टी होती है काटे थोड़े से ज़्यादा होते हैं लेकिन खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी होती है इसको बहुत ज़्यादा फ्राई भी खाया जाता है तो आज मैं देखिए ग्रेवी जो बना रही हूँ एकदम अलग तरीके से तो अब मचली को बोज साइड से अच्छे से फ्राई कर लूँगी और जैसे ये फ्राई हो जाती है तो मैं इनको एक प्लेट में उठाकर रखती भी जाऊंगी देखिए फ्रेंड्स मैं मचली अच्छे से बुन चुकी है तो अब मैं इनको प्लेट में रख लेती हूँ उसी तेल में देखिए जो मैंने मसाला पीसा था उसी तेल में डालूँगी और इसको अच्छे से फ्राई करना है दिखने में तो ये थोड़ा सा ब्लैक ब्लैक रख रहा है लेकिन जब ग्रेवी तैयार हो जाएगी तो इसका कलर एकदम गोल्डन लगता है दिखने में थोड़ी सी हल्दी और थोड़ा सा नमक भी इसमें मैं एड़ कर दूँगी जो भी मैं एड़ कर रही हूँ सारी इंगिडियन्स के नाप मैं हमेशा वाल में दे देती हूँ नमक आप थोड़ा सा देखकर यूज़ कीजीगा क्योंकि मशलियों में अल्डेडी नमक था तो अब इस मसाले को बहुत से अच्छे से फ्राई कर लेना है इसमें मैं इसके कलर को और भी अच्छा बनाने के लिए मैं इसमें डालूँगी आधा चमत जो है कश्मेरी मिर्च इ देख रहे हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को जरू से सब्सक्राइब कर दें और बेल आएकर भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि जब भी मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूं आप तक सबसे पहले पहुँच जाए तो यहां पर मैंने मसाले को अच्छे से भूनने के लिए थोड़ा सा पानी भी एड कर दिया है और यहां आधा टीस्पून गरम मसाला भी यूज कर रही हूं तो अब एक उबाल आने तक थोड़ी देर वेट कर लेना है तो देखे फ्रेंट्स एक गुबाल आ चुका है तो अब मैं मस्चलियों को इसमें एड करूंगी मतलब इसमें डालोंगी ग्रेवी में बस थोड़ी देर और इसको ग्रेवी में पका लेना है अब इसको दूसरी साइड भी पलट दूगी ताकि ग्रेवी अच्छे से मश्लियों के अंदर तक चली जाए बहुत ही टेस्टी बनी है फ्रेंड्स आप लोग जरूर ट्राई कीजिएगा क्योंकि नए नए डिश बनाने में और खाने में तो सभी को अच्छा लगता है तो अब ग्रेवी को अच्छे से मश्लियों मश्लियों के अंदर तक पहुंच जाए इसलिए मैं इसको दो तीन मिनट तक ढखके पकाऊंगी अब जैसे ही दो से तीन मिनट हो जाता है तो धक्कन खोलूँगी तो फिशकरी बनकर बिल्कुल तयार है आप लोग देखिए इसका कलर देखिए और देखिए तेल जो है एक गम सेपरेट होने लगा है तो फ्रेंड्स अगर आपको रेसिपी अच्छी लगी हो तो जरूर राओ लाइक और कमेंट्स जरूर कीजिएगा और नई फ्रेंड्स से भी रिक्वेस्ट है जरूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा तो अब मैं इसके उपर डालूँगी थोड़ा सा धनिये का पत्ता जो पहले से मैंने काटके रखा था तो देखिए गरमा गरम फिशकरी तयार है गरम गरम चावल के साथ बहुत अच्छा लगने वाला है तो चलिए सर्ब भी कर लेते हैं